नमस्कार, आपका स्वागत है Jammu Links News में और मैं हूं विशाल शर्मा। सुबह मैंने आपको एक खबर बताई थी कि High Court ने एक आदेश जारी किया है जिसमें यह कहा गया है कि लाइट मोटर व्हीकल जिनके पास लाइसेंस होगा वो हैवी मोटर व्हीकल भी उस पर ड्राइव कर सकते हैं, लेकिन उसमें एक जो कंडीशन थी वो ये थी कि उसका वेट जो है वो 7500 किलोग्राम से ऊपर नहीं होना चाहिए। इस खबर के बाद काफ़ी लोगों ने हमसे सवाल भी पूछे कि आखिर इसकी इंप्लीमेंटेशन जो है वो जम्मू कश्मीर में कितनी है। तो मेरे साथ इस समय आरटीओ जम्मू धनेंद्र सिंह मौजूद हैं, सीधा इनसे सवाल करूंगा। सर, ये जो आदेश आया है कल एक केस की हियरिंग में कोर्ट ने ये कहा कि जो लाइट मोटर व्हीकल लाइसेंस है उस पर हैवी मोटर व्हीकल भी ड्राइव हो सकता है, तो इसकी इंप्लीमेंटेशन यहाँ पर कितनी है और एक्चुअल में ये लॉ क्या कहता है?
देखिए विशाल जी, जहां तक आपने कहा बात कि लाइट मोटर व्हीकल पे हैवी चला सकता है, ऐसा नहीं है। ये एक ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन थी, ऑर्डर्स थे 2018 से, ये कोई आज नया ऑर्डर नहीं है। उसमें ये जो, जैसे आप जानते हैं कि पहले क्या था कि आपके पास अगर लाइसेंस है तो अगर आपका लाइट लाइसेंस है तो उसमें पीएसवी पैसेंजर के लिए अलग से होता था, अगर आपका हैवी है तो हैवी पैसेंजर्स के लिए अलग था, ट्रक के लिए अलग था, मतलब लाइसेंस की कैटेगरीज बहुत थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने इनको दो कैटेगरीज में मतलब इसको डिफरेंशिएट कर दिया। एक आपकी लाइट मोटर व्हीकल है, एक आपकी हैवी मोटर व्हीकल है। लाइट मोटर व्हीकल में जिसके पास लाइसेंस है वो अप टू 7500 केजी गाड़ी का जो वेट है, जिसको हम ग्रास वेट बोलते हैं, उस वेट तक गाड़ी को चला सकता है। मान लो साधारण भाषा में हम ये कह सकते हैं कि जो ये सिंगल टायर वाली मेटाडोर है वहां तक वो गाड़ी चला सकता है लाइट मोटर व्हीकल में। और हैवी मोटर व्हीकल में जिसके पास हैवी मोटर व्हीकल का लाइसेंस है वो चाहे बस चलाए, ट्रक चलाए, कोई और मशीनरी चलाए, उसको वो अलाउड है। तो ये दो कैटेगरीज 2018 में आ गई और उसी के बेस पे हमारी जो मिनिस्ट्री है, Ministry of Road Transport and Highways, Government of India, MoRTH जिसको हम कहते हैं, उन्होंने एक नोटिफिकेशन इशू कर दी और J&K में ये फुली इंप्लीमेंटेड है। यहाँ पे हमारे पास दो लाइसेंस ही, दो किस्म के लाइसेंस बन रहे हैं, हैवी एंड लाइट, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है और बड़े लोग भी सिर्फ दो कैटेगरीज के लिए ही अप्लाई करते हैं। तो अगर आपने ये इशू उठाया है तो और ज्यादा अवेयरनेस लोगों को हो जाएगी। तो मैं आपके माध्यम से भी लोगों से ये बताना चाहूंगा कि ये जैसे पहले से ही रूल है, अगर आपके पास लाइट मोटर व्हीकल का लाइसेंस है तो आप अपनी गाड़ी भी चला सकते हैं और कमर्शियल व्हीकल भी चला सकते हैं। इसके लिए आपको कमर्शियल या नॉन कमर्शियल का कोई डिफरेंशिएशन नहीं होगी।
अगर किसी ने सुमो ड्राइव करनी है, किसी ने सिंगल टायर वाली मेटाडोर ड्राइव करनी है जिसमें पैसेंजर्स भी बैठेंगे, तो क्या वो अपने लाइट मोटर व्हीकल का जो लाइसेंस है उसी पर ड्राइव कर लेगा?
हाँ, लेकिन कंडीशन वो है कि उसका वेट जो है, ग्रास वेट 75 केजी से ऊपर नहीं हो, 7500 केजी से ऊपर नहीं होना चाहिए।
ये जो ग्रॉस वेट की बात कर रहे हैं, ये लोडेड गाड़ी है या केवल गाड़ी का वेट?
ये तो आ गया ना उसका, जिसको हम बोलते हैं ग्रास वेट में, तो लेडन वेट आ जाएगा ना उसमें जी। जिसमें गाड़ी का बंदे निकाल के।
बंदे निकाल के।
जी।
जी। सर, इसके अलावा अभी फर्दर जैसा आप ई व्हीकल्स का भी यहाँ पर जो है वो प्रोसेस शुरू हो चुका है, तो ई व्हीकल्स को लेकर क्या रूल्स हैं और किस तरह से जो उनका रजिस्ट्रेशन है वो हो रहा है?
देखिए, ई व्हीकल्स की प्रमोशन जो है इस वक्त गवर्नमेंट का मेन थ्रस्ट है इसके ऊपर। ई व्हीकल्स जिनको हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स कहते हैं, उस पे जैसे मैं आपको J&K government की बात करूंगा तो यहाँ पे उसको प्रमोट करने के लिए, जैसे आप जानते हैं कि हमारा यहाँ पे टैक्स है, रोड टैक्स जिसको हम टोकन टैक्स कहते हैं, 9% टोकन टैक्स हम गाड़ी पे चार्ज करते हैं जो गाड़ी की कॉस्ट है, इंक्लूडिंग जीएसटी।
वो नाइन परसेंट टैक्स जो है वो उन इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को यहाँ पे एग्जेम्प्टेड है, यानी उनको माफ है, उनको कोई टैक्स नहीं करना। अगर आपके पास ई व्हीकल आप मेरे पास रजिस्टर करवाने आते हो, अभी तो डीलर के पास ही पावर्स हैं ये, वहां पे कराओगे आपको सिर्फ सिक्स हंड्रेड जो एक रजिस्ट्रेशन फी है वो लगती है। इसके अलावा आपको कोई टोकन टैक्स उस पर नाइन परसेंट जो टोकन टैक्स है जो लाखों में लग जाता है, जैसे आपके अगर बीस लाख की गाड़ी है तो आपका वन पॉइंट एट लैक्स आपको टैक्स लग जाएगा, लेकिन उस ई व्हीकल पे आपको कोई टैक्सेशन नहीं है। तो ये अच्छी व्हीकल है, उसके लिए आपको जैसे पता है कि ये इसलिए ज़रूरी है कि जो पोल्यूशन है वो ज़्यादा बढ़ता ही जा रहा है। तो यहाँ हमारी जो जम्मू और श्रीनगर सिटी, अभी रिसेंटली एक कल परसों जज में गवर्नमेंट ने एक ऑर्डर भी निकाला हुआ है कि जो बीस साल से पुरानी व्हीकल्स हैं वो जम्मू सिटी और कश्मीर श्रीनगर सिटी जो है, जो नॉन अटेनमेंट सिटीज़ हैं, वहाँ पे वो नहीं चल सकती हैं। तो इसका एक जो अल्टरनेट जो है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल ही है, जिससे हम जो माहौल को, जो हमारा एनवायरनमेंट है उसको हम बचा पाएंगे।
सर, अब तक ई व्हीकल्स यहाँ पर रजिस्टर हुए हैं? कितने?
हाँ, ई व्हीकल हमारे पास रजिस्टर हुए हैं। अब जैसे मैंने आपको बताया कि जे एंड के में लास्ट ईयर 2020 से जो रजिस्ट्रेशन है, रजिस्टरिंग अथॉरिटी यहाँ पे ऑटोमोबाइल डीलर है। अब आरटीओ या एआरटीओ के पास नंबर नहीं लगते हैं, तो जहां भी जो यहाँ पे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के डीलर्स हैं वो वहीं पे नंबर लगाते हैं और गाड़ियां बिक रही हैं। ऐसी बात नहीं है, जम्मू में भी गाड़ियां बिकी हैं। और लेकिन अब क्या है, वो सिंगल विंडो में वो जहां से वो गाड़ी लेंगी वहीं उसका नंबर भी लग जाता है।
जी सर, जिस ऑर्डर की आपने बात की अभी कि जो जम्मू और श्रीनगर में जो है वो 20 साल पुरानी गाड़ी नहीं चलेगी, इसको लेकर भी कुछ लोगों में कंफ्यूजन था कि जम्मू सिटी की बात कर रहे हैं या फिर जम्मू के किस पेरिफेरी की बात कर रहे हैं कि यहाँ पर गाड़ी नहीं चलेगी, और बाकी जो एरियाज की बात है तो वहां पर जो 25 वर्ष तक की गाड़ी है, तो क्या यहाँ की जो गाड़ी 20 साल हो जाएगी तो उसे वहां पर जो है वो परमिशन मिलेगी अप्लाई करने की?
हाँ, जैसे देखिए ऑर्डर में ही ये कहा हुआ कि जम्मू एंड श्रीनगर सिटीज, ये पूरा डिस्ट्रिक्ट भी नहीं है, जब हमारा सिटी का मतलब है कि जो म्युनिसिपल एरिया हमारा है उसमें ये बीस साल से पुरानी गाड़ी को अलाउ नहीं किया जाता। हाँ, उसमें ऐसा कहीं नहीं है कि आप कहीं भी गाड़ी ना ले सको। अगर मान लो आपकी गाड़ी जम्मू में है, श्रीनगर सिटी में, जम्मू सिटी में चला रहे हो, आप उसको दूसरी जगह डिस्ट्रिक्ट में, रूरल एरियाज में चला सकते हो, किसी दूसरे डिस्ट्रिक्ट में चला सकते हो, वहां पे कोई बैन नहीं है। सिर्फ जम्मू और श्रीनगर सिटीज में ये बैन है।
मतलब जो म्युनिसिपल लिमिट्स है वहां पर गाड़ी नहीं चलेगी। अगर कोई गाड़ी यहाँ पर 20 साल पुरानी है तो वो यहाँ से आउट, अगर आरएसपुरा की बात करें या फारफ्लंग की बात करें तो वहां पर
वहां चल सकती है, उस पर ऐसा कोई रोक नहीं है। जी। जी
सर, इसके अलावा जो ऑनलाइन आपकी सर्विसेज हैं उनमें अभी रिसेंटली क्या एडअप हुआ, क्योंकि बहुत से लोग ये भी कहते हैं कि वहां पर प्रोसेस जो है वो काफी स्लो जो है मूव करता है, तो उसके रिगार्डिंग कुछ उसमें बदलाव?
देखिए, मैं आपके माध्यम से लोगों से यही एक अपील करना चाहूंगा कि अगर आप ऑनलाइन सर्विस अवेल कर रहे हो तो उसमें थोड़ा जैसा जो, हालांकि ये बड़ा यूजर फ्रेंडली जो हमारा पोर्टल है, इसमें दो पोर्टल हमारे चल रहे हैं, एक वाहन पोर्टल है, एक सारथी पोर्टल है। सारथी पोर्टल है ड्राइविंग लाइसेंस रिलेटेड के सर्विसेज जो है, और जो वाहन पोर्टल है वो व्हीकल रिलेटेड सर्विसेज हैं। इसमें थोड़ा जैसा आपको उसमें अवेयर होना बड़ा जरूरी है, क्योंकि देखिए आपको ऑफिस में जाना था, लाइनों में लगना था, फिर आपको चक्कर काटने थे। अगर वो सारी चीजें गवर्नमेंट ने, डिपार्टमेंट ने आपको एग्जेम्प्ट कर दी, सिर्फ एक आपको एक ऐप दे दी कि आप अपने मोबाइल से या आप अपने कंप्यूटर से करें, तो दो मिनट चार मिनट तो आपको सीखना पड़ेगा ना अपनी सर्विस लेने के लिए। आपको अपने आप को रजिस्टर करवाना उसके ऊपर, उसके बाद ही आप सर्विस अवेल कर सकते हैं। कुछ लोगों का जैसे हमने अभी रिसेंटली पाँच छः महीने से हमने लर्नर लाइसेंस जो है आधार बेस्ड कर दिए हुए हैं। उसमें क्या दिक्कत आ रही है, वो आपके पास भी लोग आए होंगे। उसमें आधार बेस्ड का मतलब है कि आपने आधार, आपका जो नंबर है, जो आपका एड्रेस आधार पे है, वो सेम एड्रेस आपने अपने सारथी पोर्टल पे डालना है। जब आप आधार नंबर डालोगे तो वो फैच होता है वहां से। तो क्या हो रहा है, लोग जैसे मान लो किसी का आधार जो है वो पुंछ का है, वो जम्मू में अप्लाई कर रहा है, गांधीनगर का, मिसमैच जब आएगा वो उसको ऑनलाइन सर्विस नहीं देता है। तो लोगों में ये आ जाता है, जनाब ये तो मेरी सर्विस ऑनलाइन हो ही रही है। देखिए, कुछ चीजें ऐसी हैं, जब आप ऑनलाइन सर्विस अवेल करना चाहते हो, सिस्टम में इसकी एक उसकी सेटिंग की गई है एनआईसी की तरफ से कि कोई सिस्टम क्या एक्सेप्ट करेगा, क्या रिजेक्ट करेगा। जब आप कोई भी डॉक्यूमेंट अपना आधार लगा रहे हो, आधार नंबर लगा रहे हो और एड्रेस आप जब भर रहे हो फिजिकल जो अपना अपने एप्लीकेशन फॉर्म में, वो अगर उसका वेरिएशन कर रहा है तो वो आपको उस सिस्टम एक्सेप्ट नहीं करता है, वो एरर में चला जाता है। इसलिए लोगों को ये करना चाहिए, एप्लीकेंट्स को ये करना चाहिए कि अगर आप आधार बेस्ड सर्विस अवेल कर रहे हो तो वही एड्रेस आप अपने फॉर्म पे भी भरिए जो आपके आधार पे है। इवन के मोबाइल नंबर भी आप चेंज मत कीजिए। अगर आप मोबाइल नंबर चेंज करोगे तो उसमें दिक्कत ये आएगी कि जो ओटीपी है वो आपके आधार में जो मोबाइल नंबर है वो उस पर चला जाएगा, और आप नया मोबाइल नंबर यहाँ लिख रहे हो तो उस पर आपको ओटीपी आएगा नहीं, तो आप जो टेस्ट हैं वो नहीं दे पाओगे। तो इसमें कुछ चीजें जो है हमें इसके लिए अवेयर होना पड़ेगा कि अगर हमने ऑनलाइन सर्विस अवेल करनी है तो हमें रूल्स भी फॉलो करने हैं।
सर, एड्रेस को लेकर एक इशू है कि जो एड्रेस हम यहाँ पर ऐड करते हैं तो एक्चुअल जो ऑन ग्राउंड एड्रेस है तो वो वहाँ पर फाइंड आउट नहीं होते हैं। तो लोग जो अपना एड्रेस मॉडिफाई करना चाहते हैं तो वो जब वहाँ पर अवेलेबल नहीं होता है तो आगे प्रोसेस जो है पूरा रुक जाता है। तो क्या इसको लेकर भी कुछ बदलाव हो सकते हैं कि जो एक्चुअल, क्योंकि रेवेन्यू रिकॉर्ड के हिसाब से एड्रेस वहाँ पर आते हैं लेकिन ऑन ग्राउंड जो है वो जगह के नाम इस समय अलग अलग है, तो वो चीज़ें आप कैसे मिटिगेट करें?
देखिए, जैसे आपने एड्रेस की बात की, हमारे पास ऑनलाइन जो वहाँ सारथी पोर्टल है वहाँ पे ऑप्शन आता है चेंज ऑफ एड्रेस। बड़ा सिंपल है, अगर आप अपना एड्रेस चेंज करवाना चाहते हैं, मान लो आपका एड्रेस किसी और डिस्ट्रिक्ट का है या जम्मू में किसी और जगह आप रहते हो, आपका दो ऑप्शन आते हैं वहाँ पे ऑनलाइन पोर्टल पे, सारथी पे जाओगे, एक आपका परमानेंट एड्रेस आता है और एक टेम्परेरी एड्रेस आता है। परमानेंट एड्रेस आपका जैसे आधार पे है, डोमिसाइल है, कोई भी डॉक्यूमेंट है जो आप परमानेंट रहते हो जहाँ के, वो आपने वहां लिखना है। टेम्परेरी एड्रेस में मान लो आप सर्विस कर रहे हो, आप जम्मू में किसी ऑफिस में जॉब करते हो, आप उसका एड्रेस वहां पे उस पर दे सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं। और आपका जैसे आप जानते हैं कि अगर आपने लाइसेंस जम्मू का लेना है तो अगर आप मान लो पुंछ रजौरी के भी रहने वाले हो, जम्मू का आप लाइसेंस ले सकते हो, लेकिन यहाँ का आपके पास कोई टेम्परेरी एड्रेस प्रूफ होना चाहिए, तो आप वो टेम्परेरी एड्रेस प्रूफ आपने अपलोड करना है। तो अगर आप अपना चेंज ऑफ एड्रेस, मान लो आप पुंछ के रहने वाले हो, आप जम्मू का एड्रेस चेंज करवाना चाहते हो, आप जम्मू का लिखना चाहते हो, तो आपको जम्मू का कुछ एड्रेस प्रूफ ऑनलाइन पोर्टल पे अपलोड करना पड़ेगा, तभी आप चेंज ऑफ एड्रेस कर सकते हो। विदाउट कोई प्रूफ आपकी कोई भी सर्विस एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। मान लो आप लिख रहे हो कि मैं पुंछ में रहता हूं, लेकिन अब मैं गांधीनगर जम्मू में रह रहा हूं, तो गांधीनगर जम्मू का आपको एड्रेस प्रूफ अपलोड करना पड़ेगा।
सर, आउट ऑफ स्टेट गाड़ियों को लेकर क्या स्टेटस है, क्योंकि कोर्ट के दो तीन बार ऑर्डर्स आए, लोग समझ नहीं पाए, तो क्या अभी जो बाहर की गाड़ियां हैं वो यहाँ पर एक्सेप्टेड हैं या एज पर रूल जो है वो एक साल के बाद उन्हें नंबर चेंज करना?
देखिए, अभी तक जो मोटर व्हीकल एक्ट का सेक्शन 47 है और रेड विद सेक्शन 50, वो अभी तक इम्प्लीमेंटेड है।
अगर आप गाड़ी बाहर से लाते हैं और after one year, within one year आपने उसका री रजिस्ट्रेशन यहाँ पे करवानी है। हाँ, ये जो मैटर है ये ऑनरेबल हाई कोर्ट में सब जुडिस है, हम किसी को फोर्स नहीं कर रहे हैं। अगर कोई ना करवाए तो उसको हम नहीं बोलते हैं कि तुम आ जाए, क्योंकि कोर्ट में मैटर है, कोर्ट का क्या डिसीजन आता है वो हम हम पे भी बाइंडिंग रहेगा। तो लेकिन तब तक अगर कोई आदमी, कोई एप्लीकेंट अगर अपनी गाड़ी को री रजिस्टर करना चाहता है तो वो करवा सकता है हमारे पास, लेकिन उसको उसमें जो प्रोरेटा बेसिस पे टैक्स है वो पे करना पड़ेगा।
मतलब फिलहाल छूट है।
फिलहाल छूट है, अगर आपको एक साल तक ना करे तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है।
शुक्रिया। तो बहुत ही अहम जानकारियां यहाँ पर शेयर हुई और ये जो लाइसेंस का इशू था इस पर साफ कहा गया कि जिसके पास लाइट मोटर व्हीकल लाइसेंस है वो पचहत्तर सौ किलोग्राम जो उसमें वेट लिखा गया है वहां तक की जो गाड़ी है वो चला सकता है, बेशक वो पैसेंजर गाड़ी हो, बेशक कोई भी हो। और बाकी की जो चीज़ें हैं, विशेषकर आउट ऑफ स्टेट गाड़ी का जो मसला था, तो उस पर फिलहाल आपको राहत है जब तक कोर्ट से ऑर्डर नहीं आता है। और बाकी जो ऑनलाइन सुविधाओं में कुछ परेशानी है तो उसके लिए आपको जो है वो अपना सिस्टम और जो बाकी चीज़ें हैं वही अपग्रेड करनी होंगी। आप देखते रहिए Jammu Links News. नमस्कार।